हम भी ऐसे हो जाएं कि हमें भी लोग मिलना, देखना और सुनना पसंद करें।
है।
कोई भी दुनिया में परफेक्ट नहीं है, कुछ ना कुछ हम जीवन भर सीखते रहते हैं। हेलो दोस्तों, वेलकम और welcome back to my channel, जहां हम बात करते हैं मेकअप, ब्यूटी, ट्रेंडिंग, फैशन के बारे में।
देखिए
ऐसा कई बार होता है, आपके साथ भी हुआ होगा, मेरे साथ भी होता है कि कुछ लेडीज़, कुछ महिलाओं से जब हम मिलते हैं ना, तो उनकी पर्सनैलिटी इतनी ज़्यादा इंप्रेसिव होती है, अट्रैक्टिव होती है कि उनको देख के ऐसा लगता है कि काश हम भी ऐसे होते। होता है ना, मिलते तो हम बहुत सारे लोगों से हैं, डेली मिलते हैं अलग-अलग टाइप के लोगों से, लेकिन कुछ एक ऐसे होते हैं जो अपनी पर्सनैलिटी, अपना छाप छोड़ जाते हैं आपके दिल पे, आपके दिमाग पे, जिनको देख के, जिनसे बात करके बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और मन करता है कि हमारी भी पर्सनैलिटी इनके जैसी हो जाए।
हम इनसे कुछ जैसे हाँ ये
जैसे इनकी पर्सनैलिटी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है, प्लस इम्प्रेसिव है, लोग उनको सुनना, मिलना, देखना पसंद करते हैं, तो काश हम भी ऐसे हो जाएं कि हमें भी लोग मिलना, देखना और सुनना पसंद करें।
तो तो
आज की वीडियो में हम इसी बारे में बात करेंगे, महिलाओं की कुछ क्वालिटी, कुछ ऐसी बातों के बारे में जिसको देख के लोग उनकी पर्सनैलिटी से अट्रैक्ट होते हैं, उनसे इम्प्रेस होते हैं।
मैं
और ये चीज़ें अगर आप अपनी पर्सनैलिटी में ऐड करते हैं, अपनी पर्सनैलिटी में ये छोटी-मोटी चीज़ों का चेंजेस लाते हैं, तो आपकी पर्सनैलिटी भी ना उतनी ही अट्रैक्टिव और इंप्रेसिव बन सकती है। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है खुद पर ध्यान देना। जी हाँ, खुद के, खुद पर ध्यान देने से मेरा मतलब है आपकी सुंदरता और आपका स्वास्थ्य। देखिए, ऐसा होता है कि जब हम पहली बार किसी से मिलते हैं तो सबसे पहले उसका लुक, वो दिखता कैसा, उसकी लैंग्वेज बॉडी की जो है वो कैसी है, वो दिखने में कैसी है, ये चीज़ सबसे बड़ा प्रभाव, या कहते हैं first impression is last impression कहते हैं ना, तो फर्स्ट इंप्रेशन अगर किसी का लुक मैटर करता है कि वो अपने में उसकी बॉडी दिखने में कैसी है, वो कैसी दिखने में, उसकी पर्सनैलिटी क्या दिखाना चाह रही है। तो देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप अपने बॉडी में या अपने फीचर्स को चेंज कर सकते हैं, नहीं, भगवान ने जो जैसा बनाया है आप उसी में अपने स्वास्थ्य को लेके, अपने लुक को लेके चेंजेस कर सकते हैं। जैसे आपको अपने आप को अप टू डेट रखना है।
भी मैं है बहुत
ये नहीं कहूँगी कि सुंदरता के मामले में आप हमेशा मेकअप करके रखिए, बहुत ही बहुत ही अच्छे कपड़े पहन के रखिए, हमेशा तैयार होके रखिए, लेकिन अपने स्किन का, अपने बालों का, अपने नेल्स का, हर चीज़ का आपको थोड़ा सा टाइम निकाल के ख्याल रखना पड़ेगा।
जैसे अपने
जी हाँ, जो औरतें अपनी स्किन का ख्याल रखती हैं, अपने नेल्स का ख्याल रखती हैं, अपने बालों का ख्याल रखती हैं, वो अलग ही दिखती हैं। आपको देखिएगा कि उनके बाल बहुत अच्छे होते हैं, उनकी स्किन अलग से ही ग्लो करती है। स्वास्थ्य की मैं बात करूँ तो आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, योगा कर सकती हैं। देखिए, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आपको करीना की तरह एकदम जीरो फिगर होना है, वो तो मैं भी कम, आप बीमार तो ना रहें, आप प्लस साइज हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप स्किनी हैं कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बट आप अंदर से हेल्दी हैं, आप फिट हैं, आपको एक अच्छी नींद भी चाहिए।
कम से नहीं हूँ। प्लस।
जी हाँ, हेल्दी स्किन के लिए, हेल्दी हेयर के लिए, हेल्दी बॉडी के लिए एक अच्छी नींद भी ज़रूरी है। तो आप व्यायाम कर सकते हैं, एक्सरसाइज कर सकते हैं, अच्छी नींद ले सकते हैं, अपने स्किन का, अपने बालों का ख्याल रखते हैं और ये आदत आपकी पर्सनैलिटी को सच में बहुत ही इंप्रेसिव और अट्रैक्टिव बनाती है। सेकेंड चीज़ की मैं बात करूँ तो पॉजिटिव सोच। जी हाँ, जिन औरतों की आपने देखा होगा पॉजिटिव सोच होती है ना, वो लोगों को बहुत ही आसानी से अट्रैक्ट करती हैं। उनकी पर्सनैलिटी अपने आप में बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव होती है। घर में कोई भी सिचुएशन है, कोई आ गया, कोई प्रॉब्लम हो गई, कुछ भी दिक्कत है, उस चीज़ को आप बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ हैंडल करती हैं ना, तो वो चीज़ आपकी पर्सनैलिटी में चार चांद ऐड कर देता है। सच में लोगों को आप इंस्पायर करती हैं, लोग आपसे सीखना चाहते हैं कि सिचुएशन जो भी है उसमें काम, उसमें शांत और उस चीज़ को हैंडल कैसे करना चाहिए, उसमें शांति से चीज़ों को कैसे सोचना चाहिए और उन चीज़ों को हल कैसे करना है। इस टाइप की जो औरतें होती हैं ना, जो हर सिचुएशन में बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रहती हैं, यकीन मानिए वो उस सिचुएशन से तो आसानी से निकल ही जाती हैं, प्लस अपने अड़ोसी पड़ोसी के लिए, रिश्तेदारों के लिए रोल मॉडल का काम करती हैं। सिचुएशन कोई भी हो, आपको एक अच्छी सी स्माइल देनी है और ये खुद से कहना है कि नहीं, मैं कर सकती हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं इस चीज़ को हैंडल कर सकती हूँ। और ये सोच आपके अंदर सच में एक हिम्मत, एक ताकत देगी उस सिचुएशन से लड़ने के लिए और आपकी पॉजिटिविटी लोगों को हिम्मत देगी आपसे जुड़ने के लिए, आपसे मिलने के लिए, आपसे लोग बात करना चाहेंगे, आपकी बातें आप लोग सुनना चाहेंगे। तो ये आदत अगर आपके अंदर है, आप हर चीज़ को बहुत ही पॉजिटिव ढंग से लेती हैं, आपके अंदर पॉजिटिविटी है, तो ये वाली आदत भी आपकी पर्सनैलिटी को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और लोगों के सामने बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव बनाती है। नेक्स्ट चीज़ की मैं बात करूँ ना, तो औरत वो होती है जो दया, प्रेम, उदारता का प्रतीक होती है। सच बात है, अगर आपके अंदर दया भाव है, आपके अंदर उदारता है, लोगों को प्रेम करना, लोगों को सम्मान देना, अपने से बड़ों की इज्जत करना, छोटों को ढेर सारा प्यार देना, अगर ये आदतें आपके अंदर हैं तो सच में आपकी पर्सनैलिटी एक अट्रैक्टिव और बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव पर्सनैलिटी है। देखिए, आपके घर में कोई बड़ा बुजुर्ग है, उसकी सेवा करना, उससे प्रेम करना तो हर कोई कर लेता है, लेकिन अगर आप कहीं बाहर हैं, रोड पे जा रहे हैं, कोई ऐसा इंसान दिख गया जिसको आपकी मदद की ज़रूरत है, जिसको देख के आपको लग रहा है आपके अंदर दया भाव है, उसके लिए आपको कुछ करने का मन है और आप करते हैं, तो यकीन मानिए आपकी पर्सनैलिटी ना बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव है और आपको देख के लोग बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड होंगे, लोगों के अंदर वो चीज़ आएगी। मीन्स आपके अंदर जो क्वालिटी है आप दूसरों के अंदर भी डालेंगे। तो यही है यही है आपकी पर्सनैलिटी जो लोगों को अट्रैक्टिव लग रही है, लोगों को इम्प्रेस कर रही है आपसे जुड़ने के लिए, आपकी तरफ आने के लिए। तो वो औरतें जिनके अंदर दया दया भाव है, जिसमें उदारता है, जिसमें बड़ों के लिए सम्मान है, छोटों के लिए प्रेम है, अगर ये आदत आपके अंदर है या फिर आप अपने अंदर ले आती हैं तो यकीन मानिए आपकी पर्सनैलिटी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव होगी। नेक्स्ट चीज़ की मैं बात करूँ तो आत्मविश्वास से भरी हुई औरत, जी हाँ, जो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट औरत होती है वो लोगों को बहुत ही आसानी से अट्रैक्ट करती है और लोगों पे बहुत ही अच्छा सा इम्प्रेशन छोड़ती है। होता क्या है, देखिए आप कोई भी काम करिए, एक होता है ना काम करने का दो तरीका होता है, आप डर डर के काम कर रही हैं और एक आप कॉन्फिडेंटली। तो पता है आप ये चीज़ नोटिस करना, आपको अगर कोई काम नहीं भी आता है, मेरे साथ होता है जैसे अगर मुझे कोई सब्जी बनाने नहीं आती या फिर जो काम मैंने पहले नहीं किया है और कोई मुझे कह दे तो मैं अंदर से कहती हूँ कि हाँ ठीक है मैं कर लूँगी, हो जाएगा, और यकीन मानिए हो जाता है। मैं नहीं कह रही हूँ कि एकदम परफेक्ट या प्रो की तरह होता है, नहीं, बट वो काम होगा।
ये आप पहली
आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मैं ये काम कर लूँगी, चाहे वो जो भी काम है, किचन भी संभालना है, बाहर का भी अगर काम है, कोई भी काम है, कॉन्फिडेंट है, आपको लगता है कि आप कर लेंगी तो यकीन मानिए आप कर ले कर लेंगी।
आप अगर
और अगर कोई काम आपको आता है और आपका कॉन्फिडेंट वहाँ थोड़ा सा भी डगमगाया तो आपका वो काम बिगड़ जाएगा। तो अक्सर आप देखिएगा जो औरतें अपना डिसीजन लेती हैं पूरे विश्वास के साथ लेती हैं, जो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट दिखती हैं, उनको लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, उनकी तरफ लोग आकर्षित होते हैं, उनसे लोग जुड़ना चाहते हैं। देखिए अगर मैं बात करूँ कपड़े की भी, कपड़ा आप कोई सा भी पहन रही हैं, अगर उसमें आप कॉन्फिडेंट नहीं दिखेंगी तो वो कपड़ा आपकी पर्सनालिटी को बिगाड़ेगा। लेकिन आपने कोई सस्ता सा सिंपल सा भी कपड़ा पहना है लेकिन आप कॉन्फिडेंटली उसको कैरी क्यों हुई हैं तो वो आपकी पर्सनैलिटी को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव दिखाता है। तो कॉन्फिडेंट होना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट चीज़ की मैं बात करूँ तो वो है हर किसी का सम्मान करना। जी हाँ, घर में आपसे छोटा हो बड़ा हो कोई भी हो, देखिए एक अच्छी औरत या मैं औरत की नहीं, एक अच्छा इंसान वही होता है जो अपने से छोटों से भी सीखता है, अपने से बड़ों से भी सीखता है। सीखना एक ऐसा प्रोसेस है ना जो ज़िंदगी जब हम पैदा होते हैं तब से शुरू होता है और मरते दम तक। कोई ये कहे कि मैं सब कुछ सीख चुका हूँ या सीख चुकी हूँ तो ये बिल्कुल गलत है। कोई भी दुनिया में परफेक्ट नहीं है, कुछ ना कुछ हम जीवन भर सीखते रहते हैं।
तो देखिए, सम्मान करना, लोगों पॉइंट ऑफ व्यूज़ का सम्मान करना, लोगों का सम्मान करना, छोटे से बड़े लोगों का सम्मान करना।
लोगों के के रिश्ते लोगों
मैंने अक्सर देखा है घरों में ऐसा होता है, बड़े बात कर रहे हैं, कुछ गलत बात हो रही है, अगर छोटे ने, मैं नहीं कह रही हूँ बदतमीजी से या कुछ भी, एक डिस्कशन, कॉमन डिस्कशन चल रहा है, बड़े अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख रहे हैं, अगर किसी छोटे ने अपनी सही बात रखी और अपने बड़ों के खिलाफ वो कोई बात हुई, देखिए उसने बदतमीजी नहीं की, सबने अपने अपने विचार को रखा, उसने अपना विचार रखा, लेकिन बड़े तुरंत उनको डांट देते हैं, बोल देते हैं कि तुम मत बोलो। देखिए वो कॉमन डिस्कशन है, अगर बड़ों के बीच की बात है तो छोटों को नहीं बोलना चाहिए, वो सम्मान है कि हमारे बड़े बात कर रहे हैं, हमें नहीं बोलना है। लेकिन अगर एक कॉमन डिस्कशन चल रहा है तो हर किसी को अपना विचार रखना है। और यकीन मानिए, आपसे कोई छोटा है, बड़ा है, घर का, यहाँ तक कि अगर हाउस हेल्प भी है आपके घर में, तो भी अगर उसका भी कोई विचार है, उसकी भी बातों का सम्मान करना, उसका भी सम्मान करना।
कोई हेल्प
किसी भी इंसान का, आपके घर के सामने कोई भिखारी भी आ जाए, कोई भी आ जाए, तो उसकी भावनाओं का सम्मान करना, उसका सम्मान करना आपकी पर्सनैलिटी को बहुत ही ख़ास बना देता है, सबसे जुदा कर देता है, ठीक है। तो आपको यही करना है, अपनी इस आदत को सुधारना है। आप जिससे मिलिए, जैसे भी मिलिए, अगर वो आपको कुछ सिखा रहा है तो इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लीजिए कि हाँ, मुझे इससे ये चीज़ सीखनी है। कुछ अच्छी चीज़ अगर आपको किसी के भी अंदर दिख रही है, अपने छोटे से एक साल के बच्चे के अंदर भी कोई चीज़ दिख रही है ना कि अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी चीज़ है, तो आपको उसको सीखने में कोई बुराई नहीं है, आप सीख सकते हैं। और उस चीज़ को मानिए कि हाँ, हम सीख रहे हैं। आप उस चीज़ को सम्मान दीजिए, लोगों को सम्मान दीजिए, तो यकीन मानिए अगर आप उन्हें सम्मान देंगे तो आपका सम्मान बढ़ेगा, आपका ओहदा बढ़ेगा। तो अगर ये आदत आपके अंदर है और नहीं है तो ले आइए, लोगों का सम्मान करिए, रिश्ते का सम्मान करिए, उम्र का सम्मान करिए और अपनी पर्सनैलिटी को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव बनाइए।
और
तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।